हम कि कांग्रेस के नसीम जो कि किशनगंज के उपाध्यक्ष थे और आपको कह लीजिए शाहिद कह लीजिए जो कि अब राजद से पूर्व प्रत्याशी भी रहे समदानी साहब भी हुए तो इन लोगों के आने से क्या लगता है कि
जी जी जी। जी जी। जी जी जी। जी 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 जी। जी जी पार्टी में एक बड़ी मजबूती मिल रही है।
24 के चुनाव के लिए कितना तैयार है आप?
पूरी तैयारी है भाई। तीन लाख वोट लेके आए थे 2019 में। मुकाबला तो हम लोग का बीजेपी से होगा।
कि ये अंधेरी रात जो है ये अभी इतना जल्दी छटने वाला नहीं है।
हम्म हम्म।
बीजेपी जीत जाएगी। इस पार्टी में लिखा हुआ कि या हिंदू के लिए मना है या ईसाई के लिए मना है या दलित के लिए।
अमौर से विधायक अख्तरुल ईमान साहब कितना काम हुआ है अमौर?
कौन सा काम? अरे 207 करोड़ में जो महानंदा में कभी पुल हुआ था, कितना कितने विधायक एमपी रहे, कभी कोई करा सके? कभी किसी को जमीन मिला था? कभी किसी घर कटाए का पैसा मिला था? वो देखिए सबको दिला रहे।
इस वक्त हम मौजूद है ऑल India मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के बिहार प्रदेश कार्यालय में और हमारे साथ मौजूद है दो AIMIM के कार्यकर्ता कह लीजिए, जिम्मेदार कह लीजिए, वो मौजूद है। दरअसल बात यह है कि AIMIM प्रमुख asaduddin owaisi साहब आए हुए थे हैदराबाद से किशनगंज और किशनगंज में जो है आप ये मान लीजिए कि 2024 के लोकसभा चुनाव का बिगुल फूक चुका है। अख्तरुल ईमान साहब जो बिहार प्रदेश अध्यक्ष अमौर विधायक है, वो इस बार चुनावी मैदान में उतर रहे हैं। तो यही जानने की कोशिश करेंगे आप लोगों से कि किस तरह का प्रतिक्रिया रहा लोगों का, किस तरह से जन सैलाब उमड़ा, वही प्यार वही मोहब्बत लोगों की तरफ से अभी भी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। चार विधायक टूटने के बाद क्या रहा प्रोग्राम में?
नहीं भाईजान, प्रोग्राम तो बहुत बढ़िया रहा।
हम्म
हम लोगों को ये एहसास नहीं हुआ कि मेरा चार विधायक चले गया तो कार्यकर्ता कम हो गया या फिर जब वोटर कम हो गया, तो उससे अधिक हुआ है और हम लोग मजबूत हुए उन लोगों को जाने के बाद।
हम्म हम्म।
ऐसा कुछ नहीं है, आप देख सकते हैं वीडियो वगैरह में और चल रहा है अभी।
क्या, क्या लगता है आपको कि ये जो जनसभा हुआ, मीटिंग हुआ, इससे आने वाले दिनों में क्या लगता है किशनगंज की जनता फिर से अख्तरुल ईमान साहब की तरफ जाएगी या?
देखिए, जब शुरुआत में 19 में पहला लोकसभा लड़ाया गया AIMIM के तरफ से और पहली दफ़ा कहीं ना कहीं आपको एहसास हुआ कि तीन लाख वोट एक लोकसभा के लिए बहुत मायने रखता है।
हम्म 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 हम्म
कुछ ही वोटों से अख्तरुल ईमान साहब, हालांकि हम लोग को तो उम्मीद नहीं था, फिर भी, और इस दफ़ा जो माहौल है तो इंशाल्लाह आप देख रहे हैं कि ओवैसी साहब का मोहब्बत में लोग दूसरे पार्टियों को छोड़ के आ रहे हैं।
हम्म।
कल ही देख लीजिए कांग्रेस के।
नहीं, ये ये सवाल करेंगे हम कि कांग्रेस के नसीम जो कि किशनगंज के उपाध्यक्ष थे और आपको कह लीजिए शाहिद कह लीजिए जो कि अब राजद से पूर्व प्रत्याशी भी रहे, समदानी साहब भी हुए, तो इन लोगों के आने से क्या लगता है कि
जी जी जी। जी जी। जी जी जी। जी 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 जी। जी जी पार्टी में एक बड़ी मजबूती मिल रही है और देखिए आने वाला समय में वो लोग भी अपने स्तर से, ये तो बैरिस्टर ओवैसी साहब का प्रोग्राम था इसलिए चुनिंदे लोगों को ही जोड़ा गया है, लेकिन उनके जो हजारों समर्थक हैं अपना पर्सनल, अभी उन लोगों का आना अभी बाकी है और बहुत जल्द उन लोगों को लेकर के बिहार सदर अख्तरुल ईमान के द्वारा ज्वाइन किया जाएगा।
हम्म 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 हम्म। 24 के चुनाव के लिए कितना तैयार है आप लोग?
पूरी तैयारी है भाई, पूरी तैयारी है हम लोग, पूरी तैयारी के साथ चुनाव लड़ेंगे और इंशाअल्लाह चुनाव हम लोग जीतेंगे।
हम्म हम्म हम्म
हम लोग भाई तीन लाख वोट लेके आए थे 2019 में, अभी तो हम लोग का विधायक भी है, परिजन विधायक है अख्तरुल ईमान साहब AIMIM के, अमर के, उस वक्त हम लोग कुछ नहीं थे।
हम्म
और इंशाअल्लाह देखिए अभी
मुख्य मुकाबला किससे मानते हैं आप लोग, कांग्रेस से, जेडीयू, बीजेपी से, या किसको?
वही मुकाबला तो हम लोग का बीजेपी से होगा।
डायरेक्ट बीजेपी से?
जी, डायरेक्ट बीजेपी से मुकाबला होगा, कांग्रेस नहीं।
कांग्रेस नहीं।
कांग्रेस का तो कोई, कांग्रेस का कोई गिनती नहीं भाई, वो तो हम लोग
कोई फैक्टर नहीं है। कांग्रेस कांग्रेस के सांसद रहे हैं यहाँ, कितना काम हुआ अभी तक?
कहाँ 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 जो अभी हम लोग तो देखे नहीं है, कहाँ देखते हैं उसको, कभी जानते भी नहीं हम लोग।
हम्म। अच्छा।
भाई हम लोग अख्तरुल ईमान साहब या फिर कोई भी हो, हम लोग नाम बाय नाम से जान, जानते हैं, मौलाना साहब जानते थे कि कौन कांग्रेस का एमपी है, हम लोग जानते भी नहीं है ना, वो हमको जानता है।
हम्म। देखे भी नहीं। हाँ। तो ये है कि कांग्रेस के एमपी को ये जानते भी नहीं है। अच्छा, आप जान रहे हैं कि कांग्रेस यहाँ जो है लगातार ये सीट जीतने में कामयाब रही है, उसके बावजूद किशनगंज इतना पिछड़ा है और एएमयू का मैटर देख लीजिए अभी भी वैसे लुका हुआ है, किस तरह देख रहे हैं इसको?
देखिए, हमारे सदर बैरिस्टर ओवैसी साहब का एक बयान था जो इशारा था कि ये अंधेरी रात जो है ये अभी इतना जल्दी छटने वाला नहीं है।
हम्म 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 हम्म
तो इतना समझ लीजिए, लोग सरकार के नाम पे हम जो है और यहाँ के लोग सीमांचल के, खास करके किशनगंज लोकसभा के लोग, किशनगंज के मुद्दे पे, यहाँ सांसद चुनने के मुद्दे पे अख्तरुल ईमान साहब को इस बार वोट मिलने वाला है, ना कि सरकार।
हम्म।
सरकार बनाना सांसद का काम है और हमको चुनना सांसद है।
नहीं तो लास्ट फैक्टर तो वही हो जाता है कि नहीं तो बीजेपी जीत जाएगी,
बीजेपी जीत जाएगी।
ऐसे ही कहा जाता है लास्ट फैक्टर में।
सिर्फ किशनगंज में ही ये क्यों आता है?
हम्म
पूरे भारत में आज अगर कांग्रेस का ये हाल है तो क्या अख्तरुल ईमान या ओवैसी सब जिम्मेदार है?
हम्म।
सवाल है कि यहाँ के मसले को जो बेहतर ढंग से उठा सके लोकसभा में, हम उस चेहरे को तलाशे हैं।
इल्ज़ाम तो ये भी है कि फिरका परस्ती बढ़ेगी asaduddin owaisi के आने से।
कहने पे देखिए, आज ये पार्टी नहीं है, अभी दो चार एमएलए आए वो भी टूट के चले गए।
हम्म
कोई भी पार्टी जो होते हैं वो राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाम से तो होती ही है, लेकिन एक पार्टी जब मजबूत होती है किसी राज्य में या किसी स्टेट में, तो यहाँ के जो लोकल नेता होता है उनका भी बहुत बड़ा सहयोग होता है।
हम्म हम्म
तो चेहरे आएंगे, जब लोग टिकट के लिए मारामारी करेंगे, इधर उधर जाएंगे, जिनको नहीं मिलेंगे, फिर उनके लिए AIMIM का दरवाज़ा खुला हुआ है।
हम्म हम्म
तो ऐसा नहीं है कि इस पार्टी में लिखा हुआ कि यहाँ हिंदू के लिए मना है या ईसाई के लिए मना है या दलित के लिए नहीं, यहाँ दरवाज़ा सबके लिए खुला हुआ है। और आप देख लीजिएगा, एक दिन दूर नहीं है जब एक दो विधायक यहाँ से कामयाब हो जाएंगे नॉन मुस्लिम, तो फिर ये टेक भी भूल जाएंगे।
हम्म हम्म
लोग तो अभी घबरा रहे हैं ना, लोग ओवैसी साहब की बातों को गौर से शायद समझ नहीं रहे हैं।
हम्म हम्म
वो ही एक शख्स है जो संविधान के दायरे में रह के बात करते हैं।
हम्म
और हमको बताइए कि एक ऐसा बात ओवैसी साहब का जिसने आ, हिंदू विरोधी बात बोला होगा। भाई मजबूर हम हैं, परेशान हम हैं, इसलिए हमारे हक के बात ज़्यादा बोलते हैं।
हम्म
हमारे हक का आवाज़ ज़्यादा उठाते हैं। ऐसी बात नहीं है कि ओवैसी साहब सिर्फ मुसलमानों का ही आवाज़ उठाते हैं। आप उनके बयानों को सुनिए। वो
अमोर से विधायक अख्तरुल ईमान साहब, कितना काम हुआ है अमोर में अब तक?
हम उनमें सत्तर साल से जो काम नहीं हुआ वो तीन साल में हो गया।
कौन सा ऐसा काम बताइए?
कौन सा काम? अरे 207 करोड़ में जो वो महानंदा में कभी पुल हुआ था, कितना कितने विधायक एमपी रहे, कभी कोई करा सके? अख्तरुल साहब करा दिए। अभी 25 किलोमीटर छब्बीस करोड़ या कुछ से मतलब शिलान्यास हुआ।
हम्म।
काम का तो वहाँ कोई गिनती नहीं, जो सत्तर साल में नहीं हुआ वो अभी हो रहा है। अमोर में देखिए गली गली रोड बन गया, विकास हो रहा है।
गली गली रोड विकास हो रहा है अमोर।
नदी में बेचा विलीन हो रहा था गांव, उसको बचा रहे हैं। कभी किसी को जमीन मिला था? कभी किसी घर कराए का पैसा मिला था? वो देखिए सबको दिला रहे हैं। अमोर से जाके पूछिए।
लोग तो कहते हैं कि बोलने से क्या होगा।
बोलने से बोलने से क्या क्या नहीं होता। किसी को पूछे ना, कभी कभी पैसा मिला था किसी को, वहाँ के जनता को पूछेगा जाके कि घर कटने से कितना पैसा मिलता है, क्या कितना पक्का मकान का कितना मिलता है, कच्चा मकान का कितना मिलता है, जमीन मिलता है, सब मिल रहा है अभी।
हम्म।
वहाँ के लोग बता रहे हैं, हम लोग गए थे अमोर।
इल्ज़ाम तो भी लगता है कि हक छीन के लाएंगे और फिर उसके बाद कई तरह के वादे भी याद दिलाते लोग।
देखिए, इल्ज़ाम जो लगाते हैं ना, ये उन्हीं वही लोग लगाते हैं जी, जो पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हैं और अपने मुफाद के लिए रहे।
हम्म।
AIMIM में कोई अपने फ़ायदे के लिए नहीं है।
हम्म।
AIMIM एक ऐसी पार्टी समझ के हम लोग मेहनत करते हैं, AIMIM में लोग जुड़ते हैं।
हम्म।
AIMIM को हम अपनी पार्टी और अपने हक और हुकूक के आवाज़ उठाने वाले का पार्टी है, क्योंकि akhtarul iman अगर मान के चले तो स्टेट लेवल का नेता नहीं मानते हम उसको, उनको बहुत आगे जाना है, नेशनल लेवल पे जाना है और पूरे मुसलमानों का, भारत का, दलितों का, पिछड़ों का जो परेशान हाल है, जो दबे हुए हैं, जी, जो जिसके साथ हक मारी है, वो उसे आवाज़ उठाने वाले का नाम akhtarul iman और बैरिस्टर असदुद्दीन साहब है, क्योंकि आवाज़ ही से सब कुछ होता है।
हम्म। हम्म। हम्म, नेशनल लेवल। हम्म। हम्म।
लोकसभा में बोलना पड़ता है।
हम्म।
अगर लोग खामोशी में रहेंगे तो बस इसी अंधेरे में जिएंगे।
क्या लगता है कांग्रेस से टूट के आए हैं अभी कुछ लोग, नसीम साहब जैसे आए हैं टूट के, इससे AIMIM को फायदा होगा?
जी जी बिल्कुल फायदा होगा।
आप कहीं ना कहीं झटका भी दिए हैं उन लोगों को कांग्रेस में, मतलब कांग्रेस से तोड़ के लेके आए मैम,
देखिए, AIMIM में कोई किसी को इस युग में तोड़ के लाता या तोड़ के जोड़ता नहीं है।
इल्ज़ाम तो यही है।
नहीं, इल्ज़ाम क्या, जैसे तोड़ा हम लोगों को गया था, जो पांच चार विधायक हम लोग का गया था तो तोड़ा गया था।
हम्म, हम्म।
नसीम अगर इस पार्टी में आए हैं तो वो कुछ ना कुछ तो सोच के ही आए हैं, और क्योंकि AIMIM वो हमेशा तारीफ करते हैं कि akhtarul iman साहब का जो बेबाकी अंदाज रखने का अंदाज है, किसी को कुछ पसंद होता है उसको वही पसंद है कि भाई हकीकत माने तो अगर आज Kishanganj में कोई नेता कहलाने के लायक है तो वो akhtarul iman साहब है।
हम्म। अच्छा, राजद वाला जो है आसानी से AIMIM के विधायक को तोड़ लिया, लेकिन अभी शक्ति परीक्षण का टाइम आया तो जेडीयू के विधायक को नहीं तोड़ पाए, किस तरह देखते हैं इसको?
नहीं पाएगा लोग तो।
नहीं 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 नहीं, नहीं तोड़ तोड़ना और जोड़ने का काम सिर्फ मुसलमानों के साथ ही हो सकता है। बाकी का उतना तेजस्वी यादव के अंदर उतना क्षमता नहीं है कि वो जेडीयू या बीजेपी का विधायक को तोड़ के।
हम्म। क्यों ऐसा लगता है आपको कि मुसलमानों को तोड़ना आसान है?
मुसलमानों को तोड़ना आसान नहीं है। तो अब देखिए, यहाँ तो अगर किशनगंज में आज हम लोगों को बी टीम का कोई नारा दे रहे तो देख रहे हैं, कोई बीजेपी वाला दे रहे हैं,
हम्म। हम्म।
ये तो कांग्रेस आरजेडी का ही काम है ना। क्यों एक तो वो लोग बोल नहीं पाते हैं, दूसरा कर नहीं पाते हैं, और कोई बोलते भी है तो उनका साथ देने के बजाय लोग उन पे तरह तरह का इल्जामात लगाते हैं।
अच्छा, उनके साथ जब तक है तब तक ठीक है, नहीं है तो फिर बी टीम, यही हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल यही हो रहा है। उन उनके विधायक को तोड़ के अपने में समा लेना तो फिर बहुत अच्छा है।
अच्छा, आखिरी सवाल दर्शकों को बता दीजिए आप कि AIMIM के जो अभी वर्तमान में विधायक akhtarul iman साहब 24 के चुनाव में कितने वोटों से जीतेंगे, क्या लगता है आपको?
जी जी इंशाल्लाह इस बार 24 के चुनाव में इंशाल्लाह आपको एहसास नहीं होगा, विश्वास नहीं होगा कि इतना वोट कहाँ कैसे आ गया।
क्या नाम हुआ आपका पूरा, क्या पोस्ट है फिर?
मेरा नाम मेहदी हुसैन, जब मैं जिला सचिव AIMIM Kishanganj.
तो आप मेहदी हसन को सुन रहे थे, उन्होंने बेबाकी से अपनी बातों को रखा। आपकी क्या राय है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखें।